Hello viewers, welcome to my YouTube channel healthy foodie. दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी कुछ ऐसी खास खाने पीने की चीज़ों के बारे में जिनमें विटामिन बी की मात्रा बखूबी अच्छी होती है। विटामिन बी कई तरह के विटामिन से मिलकर बनता है, जैसे कि vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B five, vitamin B six, B seven, B nine और लास्टली विटामिन बी ट्वेल्व। और इन सारे विटामिन को जोड़कर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स बनता है। विटामिन बी हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी विटामिन होता है। ये हमारे शरीर की इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में, आंखों की रोशनी को तेज करने में, दिल से जुड़ी बीमारियों से दूर रखने में, दिमाग को स्वस्थ रखने में, पाचन क्रिया में सुधार लाने में, खून की कमी को बढ़ाने में और यहाँ तक कि शरीर को छोटे-मोटे इन्फेक्शनों से लड़ने में और हड्डियों की मांसपेशियों को मजबूत बनाने में भी विटामिन बी अहम भूमिका निभाता है। तो ऐसे में चलिए जल्दी से जानते हैं कौन सी हैं वो खाने पीने की चीजें जो विटामिन बी से भरपूर हैं। पहला है मशरूम। दोस्तों, मशरूम में विटामिन बी बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसमें vitamin B two, vitamin B nine, vitamin B one, B five और बी थ्री इन सब विटामिन का भंडार होता है। इनके अलावा विटामिन बी के साथ साथ मशरूम में विटामिन डी, प्रोटीन और फाइबर भी अच्छा होता है, जो हमारे इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाने में और हमारी हड्डियों को मजबूत करने में मदद करता है। दूसरा है आलू। दोस्तों, आलू में भी विटामिन बी थ्री पाया जाता है, जो हमारी सेहत को स्वस्थ बनाने में बहुत ही ज़रूरी विटामिन है। आलू में पाया जाने वाला विटामिन बी थ्री हड्डियों को मजबूत बनाने में, पाचन क्रिया को सुधारने में, गैस, कब्ज, एसिडिटी से दूर रखने में और दिल की बीमारियों से छुटकारा दिलाने में भी आलू में मौजूद ये विटामिन बी थ्री फायदा करता है। तीसरा है केला। दोस्तों, केले में भी विटामिन बी की कमी को पूरा करने के काफी गुण होते हैं। इसमें विटामिन बी सिक्स पाया जाता है, जो हमारे शरीर को एनर्जी देने में, हमें थकावट और कमजोरी से बचाए रखने में, हमारी रोग प्रतिरोधक इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाने में और यहाँ तक कि हमारी मेंटल हेल्थ को ठीक रखने में भी ये विटामिन बी बहुत ही फायदेमंद होता है। अगला है अंडे। दोस्तों, जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं और वो अंडे खा लेते हैं तो ऐसे में अंडे का सेवन भी हमारे शरीर में प्रोटीन के साथ साथ विटामिन बी थ्री और विटामिन बी ट्वेल्व के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। ये हमारे शरीर की मांसपेशियों को ताकत देने में, हड्डियों को मजबूत रखने में, आंखों और बालों के लिए और शरीर को चुस्त और एक्टिव रखने में भी अंडे खाना अच्छा होता है।
पांचवा है टमाटर। दोस्तों, टमाटर में भी विटामिन बी और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित बनाने में मदद करता है। इसके अलावा टमाटर को डाइट में लेने से दिल का दौरा, स्ट्रोक और हार्ट अटैक जैसी समस्याओं की आशंका भी कम रहती है। छठा है अखरोट। दोस्तों, अखरोट भी विटामिन बी से भरपूर vitamin B one, vitamin B six और विटामिन बी नाइन में बहुत ही फायदेमंद होता है। विटामिन बी के साथ साथ अखरोट में फाइबर और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स भी पाए जाते हैं, जो हमारे दिल को सेहतमंद रखने में, अच्छी नींद लाने में और स्ट्रेस से बचाने में मदद करते हैं। सातवां है गाजर। दोस्तों, गाजर भी कई तरह के बेहतरीन विटामिन्स का खजाना होती है। ये भी विटामिन बी के लिए अच्छी मानी जाती है। गाजर में vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six पाया जाता है, जो कि मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने में, आंखों की बीमारियों से निजात दिलाने में, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में और शरीर के ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल रखने में भी गाजर फायदेमंद सब्जी होती है। आठवां है पनीर। दोस्तों, शाकाहारी यानी कि वेजिटेरियन खाने में पनीर भी विटामिन बी की कमी को पूरा करने में अहम भूमिका निभाता है। पनीर स्वाद के साथ साथ पोषक तत्व जैसे protein, vitamin B two, vitamin B twelve के लिए भी कई बार अच्छा होता है, जो कि हमारी हड्डियों और दांतों के लिए, वजन घटाने में और मानसिक तौर से हमें स्वस्थ रखने में पनीर मदद करता है। नौवां है दही यानी कि कर्ड। दोस्तों, दही का प्रयोग भी विटामिन बी की कमी के लिए बेहद ही कारगर होता है। दही में vitamin B six, vitamin B two, vitamin B twelve और कैल्शियम मौजूद होता है, जो कि हमारी अच्छी डाइजेशन के लिए, इम्यूनिटी को बढ़ाने में, डिप्रेशन से दूर रखने में और साथ ही शरीर की थकान को दूर कर एनर्जी को बनाए रखने में भी दही बहुत ही फायदा करती है। आखिरी है पालक। दोस्तों, पालक का प्रयोग हर विटामिन के लिए ही बहुत अच्छा है, खासतौर पर विटामिन बी और विटामिन ए के लिए। ये पालक शरीर की रोग प्रतिरोधक इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में, तनाव चिंता से दूर रखने में, जो विटामिन बी का एक बहुत ही बड़ा मुख्य लक्षण है, आंखों की रोशनी को तेज करने में, इसके अलावा पाचन क्रिया को बेहतर बनाने में, जिसके चलते कब्ज की समस्या पैदा ही नहीं होती और हार्ट की हेल्थ को सुधारने में भी पालक का खाना फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ ऐसी खाने पीने की चीजें जो विटामिन बी की कमी को पूरा करने के लिए अच्छी होती हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस यूट्यूब चैनल को जिसका नाम है Healthy foodie, ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, thank you.